आज की रेसिपी जो बन रही है वो बहुत ही स्पेशल बनने वाली है, क्योंकि ये रेसिपी बना रही है मेरी मम्मी और मेरी मम्मी ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया बनाती है। तो चलिए आज हम बनाएँगे कुछ स्वीट और ऐसा स्वीट बनाएँगे जिसे आप बहुत दिनों तक स्टोर करके रख सकते हो। तो आज हम बनाएँगे गुजरात का फेमस साटा। ये बहुत ही ट्रेडिशनल रेसिपी है और टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है और इसे आप बहुत दिनों तक स्टोर करके रख सकते हो। तो साटा बनाने के लिए यहाँ पे हमने ले लिया है एक किलो मैदा और एक किलो मैदा के अंदर डाल दिया है चार से पाँच चम्मच घी और चार से पाँच चम्मच जितना तेल। और चुटकी भर मैंने डाल दिया है इसके अंदर नमक, क्योंकि कोई भी स्वीट आप बना रहे हो थोड़ा सा नमक डालोगे तो उसकी स्वीटनेस बैलेंस हो जाती है। तो कोई भी स्वीट बना रहे हैं तो उसमें चुटकी भर नमक ज़रूर डालें। तो चलिए तेल डालने के बाद सारा आटा को मम्मी ने अच्छे से मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा तेल कम लग रहा था तो थोड़ा सा तेल चार से पाँच चम्मच जितना तेल और डाला है। हम हाथ में आटा ले और मुट्ठी में बंध जाए इतना तेल हमें चाहिए। चलिए आटा अच्छे से मिक्स हो गया है तो इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटा गूँथ लेंगे। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा गुनगुना पानी चाहिए, एकदम ठंडा पानी नहीं लेंगे और एकदम गर्म भी नहीं लेंगे। आटा गूँथने में थोड़ी सी मेहनत लगेगी, लेकिन अच्छे से आटा गूँथेंगे तो ये जो हमारी रेसिपी है, साटा है, बहुत ही बढ़िया बनेगा। आटा हमारा थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए, एकदम सॉफ्ट नहीं गूँथेंगे। आटे को थोड़ा सा हमें टाइट रखना है, तभी हमारा जो साटा है वो बहुत ही परफेक्ट बनेगा, एकदम कड़क बनेगा। तो चलिए आटा गूँथ गया है, अब उसे रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। अब यहाँ पे ले लिया है मैंने चार से पाँच चम्मच जितना और मैदा ले लिया है और उसके अंदर डाल देंगे मेल्टेड घी। तो दो से तीन चम्मच जितना घी डाल देंगे और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमें आटा और जो घी है उसकी स्लरी बनानी है। थोड़ा सा घी मुझे कम लग रहा था तो थोड़ा सा मैंने और ऐड किया है। तो इस तरह की रनिंग कंसिस्टेंसी आ जाए, इस तरह का हमें उसे बनाना है। चलिए अभी आटे को भी रेस्ट मिल गया है 10 से 15 मिनट। अब उसे फिर से थोड़ा सा गूंथ लेते हैं और अब आटे में से बड़ी बड़ी लोइयाँ निकाल लेंगे। इससे हमें बड़ी सी रोटी बनानी है और उसे हमें बेल लेना है। तो यहाँ पे मैं पहले से ही सारी लोइयाँ बना के रेडी कर रही हूँ। तो ये देखिए सारी लोइयाँ मैंने बना ली है और अब एक एक लोई निकाल लेंगे और बाकी लोइयों को हम ढक के रख देंगे ताकि वो सूख ना जाए। और अब यहाँ पे एक लोई मैंने ले ली है और उसे अच्छे से गोल शेप दे दिया है और अब उसे मैं बेल रही हूँ। तो यहाँ पे हमें बहुत मोटा भी नहीं बेलना है और बहुत पतला भी नहीं बेलना है, हम इसे मीडियम साइज़ का बेल लेंगे। तो इसे फटाफट से मैंने बेल लिया है। तो ये देखिए इतनी बड़ी रोटी हमारी रेडी है। और अब इसके ऊपर लगा देंगे स्लरी जो हमने रेडी की थी, मैदा और घी वाली। तो उसे अच्छे से इसके ऊपर स्प्रेड कर लेना है। अगर आपको लगे कि स्लरी अच्छे से फैल नहीं रही है तो थोड़ा सा घी आप इसके ऊपर, रोटी के ऊपर डाल के फिर से फैला सकते हो। तो चलिए यहाँ पे मैंने स्लरी को अच्छे से फैला लिया है। यहाँ पे मैंने डेढ़ से दो चम्मच जितना स्लरी का यूज़ किया है।
और इस रोटी को मैंने रोल कर दिया है। तो इसे हम एकदम टाइटली रोल करेंगे। इसे एकदम टाइटली रोल करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि थोड़ा सा लूज़ रहेगा तो हमारा साटा परफेक्ट नहीं बनेगा। तो इतना ध्यान रखें कि इसे एकदम टाइटली रोल कर लें। तो चलिए रोल हमारा रेडी है तो इसे कट कर लेते हैं। हमें इसे इक्वली कट करना है ताकि सारे साटे हमारे इक्वल बने मतलब कि देखने में एक जैसे लगे। देखिए, अब कट करने के बाद इसे हमें हाथों से प्रेस कर लेना है। हमें इसे बेलना नहीं है, खाली हाथों से हम इस तरह हल्के हाथों से इसे प्रेस कर लेंगे। तो आप देख सकते हो कि इसके अंदर बढ़िया से लेयर्स आ गए हैं। तो इस तरह सारे साटों को हम रेडी कर लेंगे। अभी इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। ये बिल्कुल भी एक दूसरे के साथ चिपकेंगे नहीं, अगर आप साथ में रखोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि इसके अंदर हमने अच्छे से मोइन लगाया है तो एक दूसरे के साथ चिपकेंगे नहीं। तो चलिए यहाँ पे साटों का मेरा एक बैच रेडी है और यहाँ पे मैंने तेल भी गर्म करने के लिए रख दिया है, क्योंकि इसे फ्राई होने में टाइम ज़्यादा लगेगा। इसे हमें एकदम लो फ्लेम पे फ्राई करना है, क्योंकि ये थोड़े से मोटे होते हैं तो इसे फ्राई करने में टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। तो हम बेलते भी जाएँगे मतलब कि साटे रेडी भी करते जाएँगे और साथ में उसे फ्राई भी करते जाएँगे। तो दोनों काम साथ में होंगे तो फटाफट से हमारे साटे रेडी हो जाएँगे। तो ये देखिए, एक तरफ साटे फ्राई हो रहे हैं और दूसरी तरफ मैं उसे बेल भी रही हूँ। तो इस तरह आप भी करोगे तो आपका टाइम भी बच जाएगा और फटाफट से हमारी ये रेसिपी बन के रेडी हो जाएगी। हमें इसे बीच-बीच में चलाते रहना होगा, वरना एक साइड से लाल हो जाएँगे और दूसरी तरफ से कच्चे रहेंगे। तो इसे बीच-बीच में हिलाते रहना ज़रूरी है। तो चलिए इस तरह से सारे साटे हम रेडी कर देंगे। एकदम लो फ्लेम पे हमें उसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। साटों का एक बैच रेडी होने में तकरीबन पाँच से सात मिनट लगेंगे, क्योंकि हमें इसे एकदम लो फ्लेम पे फ्राई करना है तो थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा। और ये देखिए हमारा एक बैच एकदम रेडी है। तो इस तरह का गोल्डन ब्राउन हमें उसे पकाना है, बहुत लाल भी नहीं करेंगे और एकदम वाइट भी नहीं रखेंगे। इस तरह का गोल्डन ब्राउन कलर आने तक उसे हम पका लेंगे। चलिए दूसरा बैच भी मैंने डाल दिया है और उसे भी इसी तरह मैं फ्राई कर लूँगी और साइड में मैं इसे बेलती भी जाऊँगी। तो चलिए सारे साटों को मैंने फ्राई कर लिया है और सारे साटे हमारे बनके रेडी है। नहीं, अभी एकदम रेडी नहीं है, अभी इसे हमें स्वीट बनाना है। तो स्वीट बनाने के लिए हमें चाहिए चाशनी। तो चलिए अब करते हैं चाशनी की तैयारी। तेल को मैंने रख दिया है साइड में और निकाल ली है एक बड़ी सी पतीली। अब इसके अंदर ले लेंगे चीनी। तो चीनी आपको मैं मेज़र करके बताती हूँ कि आपको कितनी चीनी चाहिए। तो यहाँ पे एक मैंने मेज़रिंग कप निकाल लिया है, ये एक कप है और इसके अंदर डाल देंगे चीनी। तो एक कप जितनी चीनी तो निकल गई, लेकिन थोड़ी सी चीनी कम पड़ गई है मेरे डिब्बे में, तो मैंने और ले ली है। तो यहाँ पे तकरीबन मैंने तीन कप जितनी चीनी ले ली है। ये मेज़रमेंट एकदम परफेक्ट है। एक किलो मैदा से आप साटा बना रहे हो तो तीन कप चीनी इनफ है। और अब इसके अंदर डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने पानी थोड़ा थोड़ा करके डाला है, तो तकरीबन एक कप जितना पानी हमें चाहिए। तो यहाँ पे तीन कप चीनी और एक कप पानी। चीनी डूबे उतना ही पानी हम लेंगे और अब हम चाशनी बनाने के लिए उसे रख देंगे गैस के ऊपर। और हमें इसे हाई फ्लेम पे ही करना है रेडी, चीनी मेल्ट हो जाए तब तक हम उसे पकाएँगे और फिर मैं आपको बताऊँगी कि हमें कैसी चाशनी बनानी है। तो यहाँ पे मैंने निकाल ली है प्लेट्स, क्योंकि चाशनी बन जाए फिर फटाफट से हमें काम करना होगा। तो प्लेट्स मैंने रेडी कर ली है, बड़ी सी थालियाँ मैंने निकाल ली है, क्योंकि साटे हमारे बहुत सारे हैं तो हमें थाली भी बड़ी बड़ी चाहिए, थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए। तो चलिए अब चाशनी में आपको दिखाती हूँ कि कैसी होनी चाहिए। तो ये देखिए चाशनी पकने लगी है और एक कटोरी में पानी ले लेंगे थोड़ा सा और उसके अंदर डालेंगे थोड़ी थोड़ी चाशनी, एक से दो बूंद। चाशनी अगर फैल जाए तो उसे और पकाना है। तो यहाँ पे मेरी चाशनी अभी फैल रही है तो मैंने उसे एक से दो मिनट और रख दिया है और फिर से मैं उसे चेक कर रही हूँ। तो एक दो मिनट के बाद मैंने उसे फिर से चेक किया है। तो ये देखिए थोड़ी सी जमने लगी है, लेकिन अभी उसे और एक दो मिनट पकाने की ज़रूरत है क्योंकि एकदम अच्छे से जमे तभी हमारी चाशनी एकदम रेडी होगी। तो इसे हम एक से दो मिनट और पकाएँगे और अब फिर से चेक करते हैं। तो ये देखिए इस तरह चाशनी हमें जमी हुई लगनी चाहिए, मतलब कि डाले पानी में और जम जानी चाहिए तुरंत। तो इस तरह का जो टेक्सचर आ जाए तो समझ लेना है हमारी चाशनी रेडी है। और अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और अब फटाफट से काम करने लगेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो चिमटे निकाल लिए हैं क्योंकि मैं और मेरी मम्मी फटाफट से दोनों मिलके ये करने वाले हैं। तो थोड़े से साटे मैंने डाल दिए हैं चाशनी के अंदर और इस तरह चाशनी में उसे डुबा डुबा के निकाल लेना है थाली में। तो थाली में हम रखेंगे तो इसे बीच में थोड़ी सी स्पेस रखेंगे, एकदम पास पास में नहीं रखेंगे वरना ये एक दूसरे के साथ चिपक जाएँगे। तो इसे हमें एकदम फैला के रखना है। तो ये देखिए बहुत सारे साटे मैंने और मेरी मम्मी ने रेडी कर लिए हैं और ये चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है तो मैंने उसमें थोड़ा सा पानी डाला है और उसे फिर से मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। तो अब इस प्रोसेस को हम फिर से रिपीट करेंगे। पहले जिस तरह हमने चाशनी बनाई थी उसी तरह बनाएँगे। ये दोबारा हम करेंगे तो इतना टाइम नहीं लगता है पहले जितना। तो अगर चाशनी जम जाए तो उसे फिर से इस तरह हम करेंगे। तो ये देखिए हमारे सारे साटे बन के एकदम रेडी हैं। यहाँ पे थोड़े से साटे मैंने बचा लिए हैं, उसे मैंने स्वीट नहीं बनाया है क्योंकि उसे मैं नमकीन बनाऊंगी, क्योंकि किसी किसी को स्वीट नहीं पसंद होता है तो आप उसे नमकीन बना के भी खा सकते हो। तो नमकीन बनाने के लिए इसके ऊपर मैंने जलजीरा और रेड चिली पाउडर का मिक्स उसके ऊपर डाल दिया है, छिड़क दिया है। एक चम्मच जलजीरा लिया था और एक चम्मच रेड चिली पाउडर। अगर आपके पास जलजीरा नहीं है तो आप चाट मसाला भी ले सकते हो और उसके ऊपर स्प्रिंकल कर लेना है। और आपको मैंने तोड़ के भी दिखा दिया कितना ईजीली ये टूट रहा है। तो देखिए सारे साटे हमारे अच्छे से रेडी हो गए हैं। साटे एकदम ठंडे हो जाए फिर उसे हम निकाल लेंगे। और ये देखिए कितने बढ़िया से साटे हमारे बनके रेडी हैं। थाली के नीचे मैंने तेल या घी कुछ भी नहीं लगाया था, फिर भी ये इजीली निकल जाएंगे, लेकिन उसे एकदम ठंडा होने देंगे फिर निकालेंगे। तो चलिए अब उसे भर देते हैं एक एयर टाइट कंटेनर में। एक किलो मैदा से कितने सारे साटे बने हैं और आप इसे बहुत दिनों तक एंजॉय कर सकते हो। इसका टेस्ट भी एज इट इज़ रहता है, कुछ भी नहीं होता है। आपको आज की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।